हेलो दोस्तों, S.k Electronics में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हैं आप सभी, आशा करते हैं आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों एक कंडीशन फंस जाती है home theatre में सबसे ज़्यादा जो मैकेनिक होते हैं नए नए उनके लिए। पुराने मैकेनिक की बात नहीं कर रहा हूँ, जैसे आपने देखा कि आईसी भी ठीक है, वॉल्यूम भी ठीक है, बेस भी ठीक है और मेन कैपेसिटर भी ठीक है, फिर भी उसमें हमिंग की प्रॉब्लम बनी रहती है, लेकिन ठीक होने के बाद वो ठीक हो जाती है। अब ठीक करते क्या हैं, बहुत से नए मैकेनिक के पास ये ऑप्शन नहीं होता है। तो देखिए दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये Jack Martin का मेरे पास home theatre आया है जो कि jm100FUM इसका मॉडल नंबर है। यहाँ पे देख लीजिए, कुछ पैनल इसका डिजिटल है सारा, कोई भी इसमें ऐसा नहीं है कि इसमें वॉल्यूम वगैरह दिया हुआ है, सारा ये डिजिटल सिस्टम है। तो दोस्तों इसे हमें रिपेयर करना है। मैं आपको चलिए दोस्तों पहले फॉल्ट दिखा देता हूँ। ये दोस्तों अपना 2.1 सिस्टम है। देखिए चलो दोस्तों फॉल्ट दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से ऑन करने के बाद थोड़ी थोड़ी हमिंग रहती है, उसी करता रहता है, कभी कभार तेज हो जाती है हमिंग, ठीक है। और जैसे ये कस्टमर का ये कहना है कि इसमें मैं सॉन्ग प्ले करता हूँ तो और भी तेज ज़्यादा हमिंग होकर फिर ये बंद ही हो जाता है, फिर दोबारा चलाना पड़ता है। तो दोस्तों ऐसा क्या रीज़न हो सकता है जो कि इसमें अंदर फॉल्ट आया? हमें पता है इसमें फॉल्ट क्या है, हमने सोचा अपने भाइयों के लिए वीडियो बनाई जाए जिससे उनको भी दिखाया जाए कि ऐसी समस्या में क्या फॉल्ट आता है। तो चलिए दोस्तों इसे बैक पैनल से कर लेते हैं, हमने ओपन कर रखा है जिससे कि आपको समय ना लगे आपका बिल्कुल भी। तो ये देखिए हम इसे यहाँ से ओपन कर लिए हैं। ओपन करने के बाद आप इसमें देखेंगे एक नॉर्मल सा बोर्ड लगा हुआ है जो कि 20-30 की 3 आईसी लगी हुई है। इसमें आईसी देखने में फिजिकली सब ठीक है। और यहाँ पैंतालीस अट्ठावन और दो कैपेसिटर यानी कि बारह जीरो की बारह की सप्लाई होगी सेम इसमें। और इसके अंदर एक यहाँ पे ट्रांसफार्मर लगाया गया है जो कि यहाँ पे किसी एम के के नाम से यहाँ पे जीरो बारह की सप्लाई है और यहाँ पे बारह जीरो बारह की सप्लाई है। देखिए जैसे मैंने यहाँ पे तारों को छुआ तो इसमें कुछ आवाज़ आई मुझे, ये देखिए, ये देखिए इस तरह की, शायद आपको भी सुनाई दे रही होगी ही इसी की आवाज़। ये देखिए, ये देखिए। तो ये जो प्रॉब्लम होती है दोस्तों, ये हमारे ट्रांसफार्मर से प्रॉब्लम होती है। बहुत से भाई ये सोचेंगे कि ट्रांसफार्मर बदल दो तो सॉल्यूशन हो जाएगा। सॉल्यूशन तो जाएगा दोस्तों, वो चेंज करना कोई सॉल्यूशन नहीं है, रिपेयर करना सॉल्यूशन। चलिए दोस्तों इसे रिपेयर करके बताते हैं आपको और दिखाते हैं इसमें फॉल्ट है क्या। तो यहाँ पे सुन तो पा रहे हो कितनी तेज तेज इसमें हमिंग आ रही है अब। तो ये जो हमिंग है दोस्तों क्यों आ रही है, क्या रीजन है? सबसे पहले जब ऐसी हमिंग आती है ना दोस्तों, तो ये जो दोनों कैपेसिटर हैं इन पे दोनों पे बराबर वोल्टेज चेक करने दो। चलिए मैं दोस्तों अभी करके दिखाता हूँ आपको। तो मैं यहाँ पे बेस के कनेक्टर का तार निकाल दूंगा जो कि मुझे यहाँ पे रिपेयर करने में प्रॉब्लम कर रहा है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये अब आपको थोड़ा सा क्लियर दिखाई दे रहा होगा। यहाँ पे देखिए ये दो पॉइंट हैं, ये दो हैं और ये दो पॉइंट है। ये हमारे कैपेसिटर के पॉइंट है, यानी कि जो मेन कैपेसिटर लगे हुए हैं ये वाले, इन दोनों के ये पॉइंट है। तो चलिए दोस्तों आपको थोड़ा सा सही तरीके से दिखाते हैं। दोस्तों अब तो आपको थोड़ा सा क्लियर दिखाई दे रहा होगा। अब मैं यहाँ पे मल्टीमीटर को रखता हूँ, ये देखिए मल्टीमीटर ऑटो रेंज पे है, अभी आप देख सकते हैं। और दोस्तों सबसे पहले हम पहले कैपेसिटर की वोल्टेज चेक करेंगे कितनी आ रही है। तो ये देखिए दोस्तों यहाँ पे तेरह पॉइंट तिरानवे डी सी दिखा दी है, ठीक है? तेरह पॉइंट तिरानवे का दी, देखिए चौदह आ रही है, ठीक है? अगले पे चेक करते हैं। ये देखिए, तेरह पॉइंट तिरसठ चौसठ के आसपास आ रही है। और अगर मैं इसमें दोस्तों बेस को कनेक्ट करता हूँ तो तब देखता हूँ मैं कितनी वोल्टेज है। तो बेस का कनेक्टर काफ़ी छोटा है तो इसलिए मुझे थोड़ा सा पास आना पड़ेगा। ये देखिए, अब मैं वोल्टेज चेक करता हूँ फिर से। तो ये देखिए तेरह पॉइंट तिरानवे मतलब तेरह पॉइंट तिरासी, तेरह पॉइंट पैंतालीस। तो ये तो ठीक है, लेकिन जिस समय पे दोस्तों ये कस्टमर कहना ये है, जिस समय पे हम इसमें सॉन्ग प्ले कर रहे हैं उस समय पे ये बंद हो जा रहा है, फिर वापसी चल जा रहा है। तो उसका रीजन क्या होता है, या तो हमारे मेन कैपेसिटर वीक हो गए हो या हमारे ट्रांसफार्मर से वोल्टेज जो है एम्पेयर वो ड्रॉप हो रहे हो। उसका रीजन क्या होता है तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जितने भी लोकल ट्रांसफार्मर होते हैं ये एल्यूमिनियम के आते हैं। एल्यूमिनियम के ट्रांसफार्मर आ जाने की वजह से होता क्या है, ये जो वायर होते हैं ना, ये ये जो वायर लगे हुए हैं प्राइमरी और सेकेंडरी में, ये सेकेंडरी में जो तार है प्राइमरी के भी हालांकि एल्यूमिनियम होते हैं, सेकेंडरी के मतलब मिक्स्ड एल्यूमिनियम और कॉपर होता है। तो इसमें जो एल्यूमिनियम की वाइंडिंग की गई होती है वो कॉपर से मैच नहीं खा पाती है। तो चलिए दोस्तों मैं अभी आपको एक चीज़ दिखा देता हूँ। इसमें ये जो तार है इनके एम्पेयर चेक करने होंगे आपको। अब ये सीरीज है एम्पेयर, तो ये हमने सीरीज बोर्ड में लगा रखा है। देखिए मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, ये मैंने यहाँ पे सीरीज बोर्ड में लगा रखा है, ये देख सकते हैं आप, सीरीज बोर्ड में लगा हुआ है। तो अब हमें दोस्तों मल्टीमीटर को एम्पेयर पे लगा लेना है। तो मल्टीमीटर ऑटोमेटिक है तो ऑटो एम्पेयर पे यहाँ पे लगाते ही एम्पेयर पे चला जाएगा। अब हम क्या चेक कर रहे हैं एम्पेयर यहाँ पे दोस्तों डीसी के, एसी के, एसी के चेक करने हैं हमें। तो यहाँ पे दोस्तों हम सेलेक्ट कर लेंगे एसी के एम्पेयर। तो यहाँ पे अभी जीरो जीरो है। तो अब हमें दोस्तों ट्रांसफार्मर के एम्पेयर चेक करने होंगे। तो यहाँ पे करना क्या है एम्पेयर चेक करने के लिए दोस्तों, ये तीनों तारों को यहाँ से हटा लेना है। ये ऐसे ही लगे हुए हैं, मतलब लग तो ठीक ठाक रहे हैं, मैंने हटा लेता हूँ। ये देखिए मैंने हटा लिए हैं, ठीक है। अब हमें यहाँ पे एम्पेयर चेक करने होंगे दोस्तों। ये मैंने सीरीज में लगा रखा है। तो सबसे पहले ये हमारा बारह का है, ये जीरो का है, ये बारह का है। तो बारह वाले पॉइंट पे ये मैंने सीरीज में लगा रखा है, इसलिए दोस्तों बता रहा हूँ। तो ये देखिए टू पॉइंट सिक्स के आसपास यहाँ पे एम्पेयर आ रहे हैं, ठीक है। अगले वाले का चेक कर लेते हैं। ये देखिए टू पॉइंट सिक्स के आसपास यहाँ पे एम्पेयर आ रहे हैं। लेकिन देखिए दोस्तों, जैसे मैं ये वायर वगैरह थोड़ा बहुत यहाँ से एडजस्टमेंट कर रहा हूँ तो अप डाउन हो रहे हैं यहाँ पे से, यहाँ से, और ये यहाँ से काफ़ी ज़्यादा गर्म भी हो रहे हैं। ये देखिए टू पॉइंट पचास आ गया। तो यहाँ से ज़्यादा ये वायर गर्म होने का रीज़न क्या है, और यहाँ से एडजस्टमेंट करने के बाद ये थोड़ी एम्पेयर बढ़ जा रहे हैं। तो इसका रीज़न क्या है दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। ये जो वायर है दोस्तों, ये यहाँ से जो है ट्रांसफार्मर से ये ख़राब हो जाते हैं, इन पर कार्बन लग जाता है। ये अब मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ से पहले बंद कर लेता हूँ। ये मैंने बंद कर दिया। तो ये इसका मेन रीज़न होता है।
ये कभी कभार तो सही चलता है, कभी कभार के दिक्कत बनाता है। जब ऐसी समस्या बनती है ना तो आपको करना क्या है, यहाँ से सेकेंडरी सेक्शन को आपको उधेड़ लेना है। और ये जो वायरिंग है देखिए ये ये आपको दोबारा करनी है इस पर ठीक है, याद रखनी है, दोबारा करनी है आपको अच्छे से। ये छील करके आपको दोबारा से लगा देनी है। यकीन मानिए दोस्तों, ये जो आपका फॉल्ट आ रहा था ना कि चलते चलते हमिंग आ रही है, या चलते चलते कभी कभार के बंद हो जाता है या चल जाता है, या ये समस्या आ रही है तो ये सब फॉल्ट जो है जब लोकल ट्रांसफार्मर लग जाता है तभी यहाँ से ही आता है ये फॉल्ट। तो ये हम यहाँ से इतना काम कर लेंगे और हमारा फॉल्ट जो है दोस्तों क्लियर हो जाएगा, क्लियरली सौ परसेंट क्लियर हो जाएगा, ये गारंटीड है। तो ये दोस्तों जो वायर हमें चेंज कर लेना है, ये वायर ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों पहले यहाँ पे हम क्या करेंगे, अच्छे से इनको वायर को साफ करके दोबारा ऐंठे मार देंगे जैसे इसमें ऐंठे लगे हुए थे। ठीक है जी, अब नए तार लेंगे हम। तो यहाँ पे दोस्तों हमने तीन तार नए ले लिए अच्छी क्वालिटी के। तो आपको दोस्तों वही कनेक्शन करना है बारह जीरो बारह के हिसाब से। तो जीरो वाला पॉइंट बीच में है, तो यहाँ पे अच्छे से ऐंठे लगा दें क्योंकि एल्यूमिनियम है और कॉपर है। फिर अगर हम इसके यहाँ सोल्डिंग भी कर देते हैं, हमारे पास पेस्ट भी है, तो वो दोस्तों कुछ दिन बाद कार्बन फिर भी लग जाता है। तो यहाँ पे आप ये गलती ना करें। तो यहाँ से आप इस तरह से नीचे करके या तो आप इस पर टेप लगा सकते हैं या आप इसे अच्छे से साइड साइड करके छोड़ सकते हैं। ठीक है, फिलहाल हम अभी टेस्टिंग करा के दिखाएंगे आपको। दोस्तों ये प्रॉब्लम बनती इसमें इस जो सबसे ज़्यादा ही है क्योंकि ये एल्यूमिनियम का तो ट्रांसफार्मर होता है और कॉपर के इस पर वायर लगाते जाते हैं, तो कॉपर एल्यूमिनियम पे जब करंट चलता है तो इनकी कभी बनती नहीं है। तो इसे याद रखना दोस्तों। और जब ये बनती नहीं है तो दोस्तों ये कार्बन आएगा, कार्बन आने से स्पार्किंग होगी, तो वहाँ पे जैसे आप आवाज़ बढ़ाओगे तो वोल्टेज ड्रॉप होएंगी, सीधी सी बात है। और जब वोल्टेज ड्रॉप होएंगी तो दोस्तों हमिंग की जब हमारी वोल्टेज ड्रॉप होएगी आईसी से तो दोस्तों सीधी सी बात है हमिंग की प्रॉब्लम बनेगी बनेगी, उसका रीज़न है ही है ये। ठीक है, चलिए दोस्तों इन पर सोल्डिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों पीसीबी में सोल्डिंग कर लेते हैं, जैसे जैसे वहाँ पे सोल्डिंग हुई हुई थी पहले सी, तो बड़े ध्यान से सोल्डिंग कर लेनी है आपको। जो जीरो का पॉइंट है वो जीरो पे लगाना है, जो बारह का पॉइंट है वो बारह पे लगाना है। ठीक है जी। और फिर यकीन माने दोस्तों जब ऐसी समस्या बननी हो ना आपके सामने तो ये गारंटीड से ठीक हो जाएगी, क्योंकि ये एल्यूमिनियम के ट्रांसफार्मर में दिक्कत आती है। अब बहुत से भाइयों कमेंट ये रहेगी, सर अगर ट्रांसफार्मर भी ठीक है तब भी ऐसी प्रॉब्लम आती है तो क्या करना है आपको। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ, आपको मेन कैपेसिटर चेंज कर लेने हैं या मेन कैपेसिटर की सोल्डिंग दोबारा करके देख लेनी है सबसे पहले, तो तभी आपको काम करना है। वैसे अगर जब ट्रांसफार्मर ठीक हो तो ठीक है ना, तो हंड्रेड वन परसेंट सोल्यूशन हो जाएगा, क्योंकि ये प्रॉब्लम जब बनती है जब आपकी सप्लाई जो है वीक हो रही हो। तो अब दोस्तों अब हम इसे चेक कर लेंगे एक बार सेट को ऑन करके, और फिर आपको यहाँ दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए सेट को ऑन कर लेते हैं। तो मल्टीमीटर को अब हम वहीं पे डीसी पे आ जाते हैं, ये ऑटो मोड पे आ गया। ठीक है जी, अब ज़रा एक बार चेक कर लेते हैं कि कितने वोल्टेज वगैरह बनने हैं, नहीं बनने हैं। तो पहले आपने नोट किए थे, अब यहाँ पे थोड़ा सा नोट कर लेना आप, और अब ये दिक्कत खत्म हो जाएगी। चौदह पॉइंट चवालीस बयालीस, ठीक है। और यहाँ पे देख लेते हैं, ये देखिए चौदह पॉइंट कुछ वोल्टेज बिल्कुल बराबर बननी है। अब वोल्टेज दोस्तों अपने आप ही यहाँ पे कुछ बूस्ट हो गए हैं। वो किस कारण दोस्तों, ये जो प्रॉब्लम थी ना हमारी वो खत्म हो गई है। ये सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम दोस्तों यहाँ से शुरू होती है, बाकी इसमें दोस्तों कोई भी ऐसा फॉल्ट नहीं है जो आप दोस्तों इस फॉल्ट से दिक्कत कर रहे हो। तो दोस्तों मैंने आपको बता दिया, अगर आपका ट्रांसफार्मर भी सही हो ना तो ये जो दो मेन कैपेसिटर है इनको चेंज कर दो, हंड्रेड वन परसेंट आपका सोल्यूशन हो जाएगा। home theatre में कुछ भी प्रॉब्लम तो हमें कमेंट में जरूर बता देना, वीडियो तो लाइक कर देना और चैनल पर नए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching this video.